हेलो स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा कंटेंट रहेगा वो रहेगा sources of values. Sources of values में सबसे पहला जो सोर्स रहेगा वो रहेगा culture. Culture means culture include anything that can be communicated from one generation to another. संस्कृति में भी सभी वस्तुएँ आती हैं जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाती हैं। संस्कृति शब्द संस्कार शब्द का रूपांतरण है। संस्कृति के अंतर्गत सामाजिक रीति रिवाज, धार्मिक परंपराएँ, आचार विचार आते हैं। संस्कृति शब्द के लिए अंग्रेजी में कल्चर शब्द का प्रयोग किया जाता है, जिसकी उत्पत्ति लैटिन भाषा के शब्द कल्चुरा से हुई है, जिसका अर्थ है टू कल्टीवेट, अर्थात कल्टीवेट हिंदी में से पोषित करना कहेंगे। संस्कृति व्यक्ति के व्यक्तित्व को पोषित करती है। अगर कल्चर की डेफिनेशन के बारे में बात की जाए तो कल्चर की जो फर्स्ट डेफिनेशन है वो रहेगी according to Otaby, the culture of a society means the total way of life of a society. समाज की संस्कृति का अर्थ है समाज की संपूर्ण जीवन नीति। सेकेंड जो इसकी डेफिनेशन है वो है Joseph Roche, culture might be defined simply as the total way of living of a particular people at a particular time and place. संस्कृति किसी विशेष समय और स्थान में निवास करने वाले विशेष व्यक्तियों के जीवन व्यतीत करने की सामूहिक विधि है। कल्चर की अगर डेफिनेशन विशेषताओं के बारे में अगर हम बात करते हैं, संस्कृति की सबसे पहली जो विशेषता रहेगी वो रहेगी संस्कृति एक अर्जित गुण है। सेकंड रहेगा संस्कृति हस्तांतरित है एंड थर्ड रहेगा संस्कृति एक सामाजिक गुण है, संस्कृति एक अमूर्त विचारधारा है। अगर भारतीय संस्कृति की हम बात करते हैं तो भारतीय संस्कृति में बहुत सारी ऐसी विशेषताएं हैं जो उसे अन्य संस्कृतियों से अलग करती हैं, जैसे कि faith in God, faith in spiritualism, sense of duty and faith in non violence. भारतीय संस्कृति अहिंसा में विश्वास करती है। भारतीय संस्कृति के अनुसार अहिंसा परमो धर्मा, अहिंसा ही परम धर्म है। सेकंड जो इसका सोर्स है वो रहेगा religion. Religion is the most powerful source of values, norms और standard. Spiritualism is the important element of religion. Religion जो शब्द है उसकी उत्पत्ति लैटिन भाषा के शब्द रेलिगर से हुई है, जिसका अर्थ है binding of man to man, अर्थात धर्म एक व्यक्ति को दूसरे व्यक्ति से जोड़ने की कोशिश करता है। भारतीय समाज में भी हम देखते हैं बहुत सारे ऐसे धर्म जैसे कि हिंदू धर्म, मुस्लिम धर्म, सिख धर्म, ईसाई धर्म, बौद्ध और जैन धर्म हमें देखने को मिलते हैं। लेकिन हर एक धर्म किसी न किसी सुप्रीम पावर अर्थात ऐसी सत्ता में विश्वास रखता है जो सर्वव्यापक और सर्वशक्तिमान है। इसके अतिरिक्त भारतीय समाज अथवा भारतीय समाज में जितने भी धर्म हैं, उन सभी में बहुत सारे ऐसे मूल्य निहित हैं जो उसे अन्य संस्कृतियों से अलग करते हैं। रिलीजन की अगर डेफिनेशन की हम बात करें, according to Edward Tylor, religion refer to the faith in the spiritual power. धर्म का अर्थ है सुप्रीम सत्ता में विश्वास करना। अगर रिलीजन के एलिमेंट्स की हम बात करें तो रिलीजन के ऐसे कौन से तत्व हैं जो धर्म का निर्माण करते हैं, अर्थात धर्म बनाते हैं। तो इसमें हम कहेंगे जो हमारा साहित्य है और जो हमारे एथिकल को कोड हैं और जो हमारे रिट्यूल्स हैं और जो हमारे जितने भी धार्मिक महापुरुष हुए उन सभी का जो जीवन है उनसे हमें धर्म के बारे में जानकारी मिलती है। धर्म में ऐसे कौन से मूल्य निहित हैं तो इसके बारे में हम जानते हैं। सबसे पहला जो मूल्य रहेगा वो रहेगा अनुशासन, एंड नेक्स्ट ईमानदारी, सच्चाई, सहानुभूति, धैर्य और क्रोध पर नियंत्रण। अगर हम बात करें कि हम विद्यालय स्तर पर किस तरह से विद्यार्थियों में धार्मिक मूल्यों को विकसित कर सकते हैं, तो सबसे पहले हमारा जो स्टेज आती है स्कूल्स में वो रहेगी एलिमेंट्री स्टेज, प्राथमिक स्तर। तो प्राथमिक स्तर में हम कहानी के माध्यम से, सामूहिक सभाओं के माध्यम से और बहुत सारे ऐसे दूसरे समाज के उदाहरणों के माध्यम से हम उनमें धार्मिक मूल्यों को विकसित कर सकते हैं। सेकेंडरी स्टेज पे हम विद्यार्थियों को धर्म के बारे में अध्यापन करवाकर, then morning assembly के माध्यम से और बहुत सारे ऐसे जो साहित्य हैं उनको या अथवा उनके बारे में जानकारी देकर भी हम विद्यार्थियों में धार्मिक मूल्यों को विकसित कर सकते हैं। अगर हम बात करें यूनिवर्सिटी स्टेज की या विश्वविद्यालय स्तर पर हम किस तरह से विद्यार्थियों में धार्मिक मूल्यों को विकसित कर सकते हैं, तो मेडिटेशन इसके लिए सबसे बड़ा जो साधन रहेगा और इसके साथ साथ comparative study of different religion in the world, संसार के विभिन्न धर्मों का तुलनात्मक अध्ययन। इन सभी साधनों के द्वारा हम विद्यालय स्तर पर और विश्वविद्यालय स्तर पर हम विद्यार्थियों में धार्मिक मूल्यों को विकसित कर सकते हैं। थर्ड इसमें जो सोर्स रहेगा वो रहेगा कॉन्स्टिट्यूशन। कॉन्स्टिट्यूशन 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था और इसको बनाने में लगभग दो वर्ष 18 महीने और 11 दिन लगे थे। भारतीय जो संविधान है उसको बनाना क्यों आवश्यक हुआ? क्योंकि भारतीय संविधान को बनाने के लिए बहुत सारी ऐसी परिस्थितियाँ जो हैं वो उत्तरदायित्व है, जैसे कि हमारा प्रथम विश्व युद्ध और द्वितीय विश्व युद्ध। बहुत सारे इसके अतिरिक्त और भी ऐसे कारण हैं जिसके द्वारा संविधान अथवा जिसके द्वारा ऐसी परिस्थितियों का निर्माण हुआ जो संविधान बनाने के लिए उत्तरदायी बनी। तो संविधान में हम देखते हैं कि फ्रीडम, जस्टिस, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी हमें देखने को मिलते हैं। Then संविधान में सबसे पहले हम देखते हैं स्वतंत्रता। स्वतंत्रता क्या है? स्वतंत्रता किसी भी व्यक्ति को किसी भी कार्य को करने के लिए पूर्ण स्वतंत्रता देना। सेकेंड जस्टिस, जस्टिस मीन्स न्याय, अर्थात सामाजिक और राजनीतिक और आर्थिक न्याय। प्रत्येक व्यक्ति जो जिस भी क्षेत्र से संबंधित हो उसे उस क्षेत्र में न्याय मिलना चाहिए। थर्ड है इक्वालिटी, समानता। समानता का अर्थ है प्रत्येक व्यक्ति वे चाहे किसी भी धर्म, किसी भी वंश और किसी भी जाति से संबंधित क्यों ना हो, उसके साथ भारतीय संविधान में समानता का व्यवहार किया जाता है। फ्रेटर्निटी, भ्रातृत्व। भारतीय संविधान हमें ये बताता है कि प्रत्येक व्यक्ति को दूसरे व्यक्ति के साथ अपने पारिवारिक सदस्यों की तरह व्यवहार करना चाहिए। तो इस तरह से भारतीय संविधान, धर्म और संस्कृति हमारे लिए मूल्यों का स्रोत हैं।